नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं GTL infrastructure limited stock के बारे में। सो गाइस, GTL infra पर कुछ बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। साथ ही साथ दोस्तों BSNL 4G 5G network के टावर लगाने को लेकर भी दोस्तों एक बड़ी अपडेट नजर आ रही है कि एक लाख 4G network के जो टावर्स है वो बीएसएनएल लगाने जा रही है। तो इस चीज़ पर क्या कॉन्सेप्ट होने वाला है, साथ ही साथ GTL infra को इस चीज़ से क्या प्रॉफिट होने वाले हैं, तो इस चीज़ पर भी हम चर्चा करने वाले हैं। तो जानकारी काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। प्राइस पर अगर सीधे चर्चा की जाए तो लास्ट सेशन दो रुपये सत्तावन पैसे पे क्लोज होते हुए नजर आए, पर कहीं ना कहीं इस स्टॉक पर जो गिरावट जो देखने को मिले लास्ट दो सेशन के अंदर, जो नॉर्मल गिरावट हम इसे कह सकते हैं। पर अभी उतार चढ़ाव इस स्टॉक को फिर से नजर आए, क्योंकि इस लेवल पर अगर देखा जाए तो गिरावट हुई है ऑलमोस्ट चार पैसे की। अब GTL infra में अगर देखा जाए तो सबसे पहले गिरावट लंबे वक्त से देखने को मिल रही थी, पर वो वापस रिकवर हुई, प्राइस एवरेज हो चुकी थी। पर अभी दोस्तों जो देखने को मिल रहा है कि बीएसएनएल 5G का इंतजार खत्म हो चुका है और केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने दोस्तों इस चीज़ पर हरी झंडी दे भी दी है, टाटा लगाएगा एक लाख टावर। यहाँ पे जो अपडेट निकल के आ रही है कि दोस्तों बीएसएनएल के लिए जो है टावर लगाने की जो कवायद थी वो पहले स्टार्ट हो चुकी है। वो सीधे अगर इस चीज़ पर अगर बात की जाए तो यहाँ पे देखने को मिला था कि दोस्तों जैसे बाकी का टेलीकॉम कंपनियों ने अपने रिचार्ज में जो इजाफा किया, उसके बाद कहीं ना कहीं टाटा की एंट्री हुई बीएसएनएल के अंदर और कहीं ना कहीं जो अच्छे दिन टाटा बीएसएनएल के देखने को फिर से नजर आए। क्योंकि अभी देखने को मिला कि बीएसएनएल को लेकर केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया का बयान आया और उसमें कहा गया कि बहुत जल्द हम फोर जी नेटवर्क की शुरुआत होने वाली है। इसके लिए company Tata consultancy services TCS से हाथ भी मिलाया गया है, जो कि टाटा की तरफ से नया डेटा सेंटर स्थापित करने जा रही है। अब इसमें क्या खासियत होने वाली है, एक एक बिंदु को अगर समझा जाए तो बीएसएनएल की तरफ से अगले साल तक मध्य तक अगर मानकर चले तो कहीं ना कहीं अगले साल यानी कि अगर हम बात करें दोस्तों लगभग अगस्त सितंबर के आसपास की, तो यहाँ पे दोस्तों एक लाख टावर लगाने का जो टारगेट है वो कंप्लीट हो जाएगा। और इसके बाद अगर देखा जाए तो टावर लगाने का जो काम है वो तेज़ी से किया जा रहा है और होता हुआ भी नजर आ रहा है। क्योंकि अभी के टाइम लास्ट टाइम केंद्रीय मंत्री की तरफ से कहा गया था कि एक लाख के जो टावर लगाने का जो टारगेट है वो दिया गया और उस टारगेट को सेट भी कर दिया गया है कि कितने वक्त के अंदर कंपनी जो है टारगेट को हम पे कंप्लीट करती हुई नजर आएगी। कंपनी की तरफ से इस टारगेट को पूरा करने का जो हर संभव प्रयास किया जा रहा है और ऐसे में हर बीएसएनएल कंपनी को फास्ट इंटरनेट मिलने वाला है। अब इसमें दोस्तों मेन प्लान क्या देखने को मिल रहा है कि अभी जो है बीएसएनएल की तरफ से अभी तक पच्चीस हज़ार टावर लगा दिए गए हैं। बीएसएनएल ने कहा है कि दिवाली तक यानी कि दो हज़ार चौबीस तक अब अगर देखा जाए दिवाली की जो अभी आने वाली है एक डेढ़ महीने बाद के अंदर, तो उसमें दोस्तों उस टाइम तक कंपनी के जो है पिचहत्तर हज़ार प्लस टावर जो है इंस्टॉल कर दिए जाएंगे। जबकि ऐसा भी होता नहीं दिख रहा है। तो भारत की तरफ से दोस्तों अपना फोर जी नेटवर्क स्थापित करने का काम किया जा रहा है। ऐसे किसी भी भारतीय ऑपरेटर टेलीकॉम की तरफ से नहीं किया गया कि यानी पूरी तरह से भारतीय नेटवर्क होने वाला है। बीएसएनएल ऐसा करने वाली पहली कंपनी बन चुकी है और इसके जियो की तरफ से भी अपना फाइव जी ट्रैक बनाया गया, जबकि फोर जी सैमसंग की मदद पूरा करता हुआ नजर आया। पर कहीं ना कहीं फाइव जी की जो ट्रायल थी वो कंप्लीट हो चुकी है। अब फाइव जी की जो ट्रायल कंप्लीट हो चुकी है तो कहीं ना कहीं दोस्तों जो डेटाबेस देखने को मिल रहा है, जिस प्रकार कंपनी ने दोस्तों एक लाख टावर इंस्टॉलेशन का जो टारगेट रखा है, तो उसमें कहीं ना कहीं ये होता हुआ नजर आ रहा है कि अगर टाइमली इस प्रोजेक्ट को काम करने में, कंप्लीट करने में अगर वक्त लगता है तो कहीं ना कहीं बाकी इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनियों की इस चीज़ में मदद ली जा सकती है और एक अच्छा टारगेट फिर से दोस्तों इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनियों के लिए सेट हो सकता है। अब GTL Infra के लिए क्यों खास है, क्योंकि दोस्तों GTL Infra के बीएसएनएल के लिए दोस्तों क्लाइंट रह चुकी है। बीएसएनएल की जो है GTL Infra की एक अच्छी क्लाइंट रहने वाली है और कंपनी ने टाइमली दोस्तों इस चीज़ के लिए जो प्रोजेक्ट्स है वो कंप्लीट करके दिए, क्योंकि फाइव जी का जो ट्रायल है वो बीएसएनएल का कंप्लीट हो चुका है और अपनी टेस्टिंग भी अभी भी कई जगह चल रही है। डॉट की तरफ से एक दोस्तों जो तस्वीर शेयर की थी कि एमटीएनएल की तरफ से फाइव जी नेटवर्क डिलीवर किया जा रहा है और एमटीएनएल फिलहाल दिल्ली और मुंबई में ही ऑपरेट हो रहा है। पर अभी बीएसएनएल और एमटीएनएल के बीच एग्रीमेंट हुआ कि इसमें कहा गया कि ये नेटवर्क बीएसएनएल की तरफ से ही ऑपरेट किया जाएगा, यानी कि बीएसएनएल का ही राज होने वाला है। और अभी के टाइम फोर जी की बात तो हम कर रहे हैं, तो अभी अहम रोल प्ले हो रहा है टाटा जी का। उसमें देखने को मिल रहा है कि बीएसएनएल की तरफ से फोर जी फाइव जी के अलावा सिक्स जी पैटेंट पर भी कार्य किया जा रहा है। जो बीएसएनएल के लिए बातें करें तो कंपनी का यूजर बेस काफ़ी कम हो गया, इसी वजह से कंपनी को दोबारा से पाना चाहती है, तो दो हज़ार पच्चीस के मध्य तक उस चीज़ को पूरा कर लिया जाएगा और कंपनी की पूरी तरह से थोड़ी देरी जो है हो सकती है, पर लगातार कहीं ना कहीं इस चीज़ पर जो है टेस्टिंग चल रही है और कंप्लीट पूरी तरीके से अच्छा फाइव जी का ऑलरेडी हो भी चुका है, जो पिछले टाइम टेलीकॉम मिनिस्टर ने ही कंप्लीट किया था। तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनियों के लिए एक अच्छी अपडेट निकल के आ रही है। GTL Infra में अगर देखा जाए तो GTL Infra का दोस्तों लंबे वक्त से कोई प्रोजेक्ट मिला नहीं था और कंपनी को प्रोजेक्ट अगर मिल जाता है तो कहीं ना कहीं एक अच्छी जो अपडेट है निवेशकों के लिए भी रहेगी और कंपनी के लिए भी रहेगी, क्योंकि कंपनी के ऊपर सबसे मेन चीज़ जो देखने को क्या मिल रही है दोस्तों वो नजर आ रही है कि कंपनी के ऊपर कर्ज है। तो कंपनी का जो कर्ज है वो कहीं ना कहीं खत्म होता हुआ नजर आ सकता है और साथ ही साथ कंपनी के जो कर्ज में कुछ इंप्रूवमेंट, कुछ रिकवरी जो है वो फिर से नजर आ सकती है। मैंने दोस्तों आप लोगों को लास्ट एनालिसिस पर भी बताया था कि कहीं ना कहीं कंपनी को फंड रेज करने की आवश्यकता है, तो ये चीज़ें इंप्रूवमेंट के तौर पर देखी जाए तो इंपॉर्टेंट भी निकल के आ रही है और कंपनी की फ्यूचर डेटाबेस के लिए भी पॉजिटिव देखने को मिल रही है, क्योंकि कंपनी के जो इन्वेस्टर है वो काफ़ी तेज़ी से कम होते हुए नजर आ रहे थे लास्ट टाइम पर। वापस यहाँ पे देखा जाए तो रोल प्ले आउट अच्छा हुआ है और लास्ट क्यू वन के रिजल्ट्स पर इनमें एक बार फिर से बढ़ोतरी नजर आई है। सत्रह लाख बहत्तर हज़ार नब्बे इन्वेस्टर कंपनी के हो चुके हैं, पर लास्ट टाइम कहीं ना कहीं डेटाबेस में फिर से गिरावट नजर आई।
थोड़ी सी जो पैनिक वाली सिचुएशन है मार्केट में फिर से क्रिएट की जा रही है। भारतीय बाजार की खासकर बात की जाए तो भारतीय बाजार नॉर्मल गिरावट के साथ दोस्तों यहाँ पे क्लोज हुए थे लास्ट मार्केट सेशन के ऊपर। तो ये चीज़ें अभी के टाइम इंप्रूवमेंट के तौर पर रिकवरी की आपकी अच्छा जो आवश्यकता GTL Infra के तौर पर रहने वाली है, या तो कंपनी को फंड रेज करना चाहिए या फिर किसी अन्य कंपनी से कंपनी को प्रोजेक्ट मिलना चाहिए। फिलहाल उम्मीद करूंगा दोस्तों जानकारी आप लोग को पसंद आई होगी। पसंद आई वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर देना और जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर से कर देना। और आपकी नज़र में कोई पेनी स्टॉक हो तो उसकी जानकारी कमेंट में पिन कर देना, एनालिसिस करके आपको जल्दी बता दिया जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। जय Shri Krishna. Thanks for watching this video.